हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों। दोस्तों आज परवल का कलौंजी और baingan ka kalonji कैसे बनाते हैं वो आप आपको Air Fryer में कैसे बनाया जाता है वो आपको हम दिखाते हैं। तो दोस्तों वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए दोस्तों। तो दोस्तों ये लहसुन है ये, और दोस्तों ये लाल मिर्च है, ये कटपोरन है, ये वाला ये दुकान पे मिलता है कटपोरन करके, बोलोगे तो वो देंगे। तो इस तरह से इसको एक तावा लेने का गरम, और इसको जो धनिया है अक्खा और कटपोरन है वो दोनों को हल्का गरम कर लेने का, इस तरह से गरम करके उसको उतार देने का। ज़्यादा नहीं गरम करने का, हल्का थोड़ा चार से दो से तीन मिनट तक उसको भूनने का ऐसा उसको, क्योंकि उसको हमको पीसने का है तो इसके लिए उसको भूनने का इस तरह से, और इस तरह से भून लेने का और उतार देने का। अभी फिर से जो सूखा मिर्चा है उसको भी हल्का भूनने का, और लहसुन है उसको भी अलग से भूनने का, इस तरह से तावे में उसको इस तरह से भूनने का। देखो इस तरह से तावे में रोस्ट करने का और उसको भी उतार देने का, और उसको इस तरह से दोनों को हो गया।
चल उधर पियो चल। हे देखत है हमार
अभी इसको मिक्सर में इसको पीसने का बारीक, तो इसलिए मिक्सर के वाटी में इसको डाल लेते हैं, छोटा वाले वाटी में इस तरह से
क्यों?
वाटी में डाल के, और आगे का वीडियो आगे का हम दिखाते हैं। मिक्सर में इसको पीसते हैं इस तरह से बारीक, ज़्यादा बारीक नहीं करने का दोस्तों।
देखत है।
इस तरह से हो गया तो छोटा वाला वाटी लिया मैंने। अब इसको मिक्सर में पीस लेने का।
क्यों हौली हौली क्यों?
तो इस तरह से अभी मेरा मिक्सर में पीस के हो गया है इस तरह से। तो देखो इस तरह से मेरा बारीक पीस के हो गया है इस तरह से। ज़्यादा बारीक नहीं करने का, हल्का खुरदुरा रहना चाहिए। तो इस तरह से मैंने देखो इस तरह से हो गया मेरा मिक्सर में, देखो कैसा दिखता है। इस तरह से ही आपको पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है, एकदम ऐसे खुरदुरा रहना चाहिए, तब इसको और अच्छा लगेगा आपको। ज़्यादा बारीक कर देगा तो जल जाएगा, तो उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा, क्योंकि सूखा पीसना ज़्यादा बारीक अच्छा नहीं आएगा।
लाला पियो
तो इसमें अभी ऑयल डाल दिया, इस तरह से ऑयल डाल दिया और इसको अच्छे से नमक भी डाल दिया। अब इसको हाथ से अच्छे तरह से इसको मिक्स कर लेने का, स्वाद के अनुसार ही नमक डालने का, इस तरह से इसको मिक्स कर लेने का तेल के साथ में, इस तरह से अच्छे से, इस तरह से अच्छे से एकदम उसको मिक्सअप कर लेने का, क्योंकि जो इसमें मिर्च है सब है सब मिक्स हो जाएगा। और जो ऑयल है ना एकदम सब साइड मतलब ऑयल एकदम अच्छे से पकड़ लेगा। और इस तरह से अभी बैगन को फाड़ने का बीच में से इस तरह से, हाँ इस तरह से पूरा अलग नहीं करना है, इस तरह से सब बैगन को फाड़ लेने का। और परवर को भी इस तरह से पूरा फाड़ लेने का, इस तरह से बीच में से देखो इस तरह से बैगन को भी फाड़ लेने का, ऐसा ऐसा एकदम सेम ऐसा दिख रहना मांगता है, क्योंकि बाद में हमको उसी में इसको फिलअप करने का है। ये जो आ, मसाला बना है इसी इसी में हमको फिलअप करने का है। तो इस तरह से बैगन को सबको बैगन को सबको फाड़ लिया है इस तरह मैंने। और अभी परवल को इस तरह से मैं ये कर रहा है। तो अभी पहला मैं बैगन को भर रहा हूँ इस तरह से, देखो बैगन को इस तरह से दबा दबा के भरने का उंगली से, इस तरह से, इस तरह से बराबर इसको दबा दबा के भर लेने का, इस तरह से। देखो अभी इसमें अच्छे से एकदम पूरा भर गया, देखो इस तरह से, इस तरह से भर देने का अच्छे से। देखो अब ये परवर है, परवर को भी ऐसे ही करने का, परवल भी है ना, परवल को भी ऐसे ही भरने का। देखो इस तरह से इसमें भर देने का, इसमें भी हाथ से दबा दबा के भरने का। तो इस तरह से इसको दबा दबा के परवल को भर लेने का इस तरह से। अभी मेरा एक और बचा हुआ है, तो इसको भी इसी तरह से दबा दबा के भर देने का इस तरह से। देखो इस तरह से अच्छे से दबा दबा के भर लेने का इस तरह से, इस तरह से खूब दबा दबा के भर लेने का, दबा दबा के भर लेने का इस तरह से। बस अभी हो गया है। अभी आगे का आप बताते हैं इसको। इसके बाद भरने के बाद इसको इस तरह से मेरा अभी सब भर के हो गया है। देखो कितना अच्छा दिख रहा है अभी। इस तरह से देखो अभी और जो थोड़ा बहुत बचा है वो वो भी इसी में डाल देने, क्योंकि वेस्ट हो जाएगा। तो इस तरह से मेरा ऐसा भर के दिख गया, दिख रहा है। और अभी ये Air Fryer, Air Fryer का भी ये देखो निकला है। अभी Air Fryer में हम लोग इसको फिलअप करेंगे इस तरह से Air Fryer के अंदर रखने का। अभी देखो Air Fryer के अंदर हम लोग रख रहे हैं इसको इस तरह से भरा हुआ जो है Air Fryer के अंदर इस तरह से रख देने का। इस तरह से एक ही साथ सब रख देने का, जगह है तो एक साथ में रख देने का। और ऑयल चाहिए तो ऑयल भी लगा सकते हैं, ऑयल नहीं चाहिए तो ऑयल नहीं लगा सकते हैं, वो गल जाएगा ऑटोमेटिक हीटिंग से, क्योंकि हीटिंग से होता है। और इसका जो टेम्परेचर है 200 रखा है और 12 मिनट के लिए रखा है। तो इस तरह से अभी मेरा हो गया है। देखो मैंने 200 टेम्परेचर पे और 12 मिनट के लिए रखा है मैंने। तो इस तरह से अभी मेरा हो गया है दोस्तों। और अब देखो एकदम गल गया है, ये देखो किस तरह से दिख रहा है। तो और अभी 10 मिनट ही हुआ है, तो 2 मिनट के लिए और मैं रख दिया है। तो 2 मिनट के में हो गया है, अभी 2 मिनट भी कंप्लीट हो गया। इस तरह से देखो 10 मिनट का पहले रखा था 200 टेम्परेचर पे, तो एक 2 मिनट के लिए और रख दिया है, तो और अच्छे से पक जाएगा, तो हो जाएगा तो और अच्छा दिखेगा। तो इस तरह से अभी ये देखो मेरा अभी ऑफ हो गया। अभी देखो, अभी देखो अब मेरा जो निकल के आया इस तरह से अभी हो गया है। पहला 10 मिनट का रखा था, अभी नहीं हुआ, इसके बाद 2 मिनट और एक्स्ट्रा किया, तो मतलब 12 मिनट पकड़ो, 12 मिनट के अंदर हो जाता है। इस तरह से देखो कितना अच्छा दिखता है, एकदम गल के एकदम पतला हो गया, हो गया, सुकुड़ जाता है। तो सुकड़ने लगता तो समझ जाने का हो गया। देखो कितना अच्छे से दिख रहा है और इसमें जलेगा भी नहीं। आप कढ़ाई में बनाएंगे तो थोड़ा जल जाता है या ऑयल लगाना पड़ता है, इसमें बिना ऑयल के आप इसको पका सकते हैं। देखो कितना अच्छे से पक गया है, देखो एकदम अच्छे से इस तरह से। और तोड़ के मैं दिखा रहा हूँ आपको कितना स्मूथ ये हुआ है, ये देखो ये देखो अभी जल रहा है हाथ, तो इसके लिए थोड़ा पकड़ने में प्रॉब्लम। देखो कितना अच्छे से गल गया है, पक गया है। तो इस तरह से आप ये कर सकते हैं। देखो ये बैगन का भी एकदम अच्छे से, मतलब दोनों अच्छे से हो गया है। तो मतलब बारह मिनट के अंदर ही हो जाता है। अभी हम लोग फर्स्ट टाइम बनाया है तो बारह मिनट ही लगा है। तो दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब, लाइक एंड।